नमस्कार, iStudy में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में मैं पटना कलम चित्रकला के बारे में बताऊंगा। यह टॉपिक भी BPSC MAINS परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो हम प-, हमने अपने पहले वीडियो में मौर्य कला और पाल कला के बारे में चर्चा कर दी है। उसी को बताते समय मैंने उसमें बताया था कि मेंस का जो उत्तर होता है वो कैसे फॉर्मेट बना के लिखना है, जिसमें भूमिका, विश्लेषण और हम उसके निष्कर्ष पे बात किए थे। तो इस वीडियो में मैं पटना कलम चित्रकला पे एक विशेष चर्चा करूंगा और ये समझाने का प्रयास करूंगा कि इसको परीक्षा में लिखना कैसे है। तो चूंकि परीक्षा में लिखने का ही तरीका सीखना है तो हम इसको अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो में मैं पटना कलम चित्रकला के बारे में बताऊंगा। हम इस कलम चित्रकला, पटना कलम चित्रकला के बारे में समझने से पहले थोड़ा इसके बैकग्राउंड को समझते हैं कि ये कैसे उत्पन्न हुआ या कैसे इसका विकास हुआ। तो पटना कलम चित्रकला का विकास ऐसा आ, माना जाता है या ऐसा इतिहासकारों ने अपनी किताबों में लिखा है कि आ, मुगल साम्राज्य के पतन के बाद तत्कालीन परिस्थितियों में इस कला का विकास हुआ। उस समय परिस्थितियां कैसी उत्पन्न हुई, तो मुगल साम्राज्य, मुगल शासकों की तरफ से चित्रकारों को आश्रय, प्रश्रय या संरक्षण देना बंद कर दिया गया। तब इन इस, इस शैली के या चित्रकारों के समक्ष एक संकट उत्पन्न हो गया कि अब वे क्या करें। तब उन्होंने वहाँ से मूव करना शुरू किया, यानी बंगाल से ये बिहार के क्षेत्रों में पलायन करके आ गए और उसके बाद इन्होंने स्थानीय, स्थानीय शैली को विकसित किया। इसे ही पटना कलम चित्रकला कहा जाता है। हम एक और इसमें इस, इस हेडिंग पे एक और बात ध्यान देते हैं कि पटना चित-, पटना कलम चित्रकला क्या है। जैसे कि हम लोगों ने मौर्य कला पढ़ा है और पाल कला पढ़ा है, तो मौर्य कला की जो, जो मौर्य कला है वो बिल्कुल अलग है इससे। उसमें स्थापत्य कला की भी चर्चा है, यानी चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद यानी कुछ बिल्डिंग्स की भी चर्चा है। उसी तरीके से पाल कला में भी अगर देखें तो नालंदा महाविहार, विक्रमशिला महाविहार, अनेक प्रकार के चैत्य, मंदिर, दुर्ग इत्यादि की बात की गई है। लेकिन पटना कलम चित्रकला उससे भिन्न है। पटना कलम चित्रकला उससे भिन्न है। हम अगर इसके हेडिंग को देख लें तो पूरी तरीके से स्पष्ट हो जाता है। पटना यानी कि पटना या पाटलिपुत्र जो भी था पहले, तो उसी के आसपास का क्षेत्र पटना। कलम का मतलब कूची, ब्रश या कलम, जैसे कि इस मार्कर का यूज मैं लिखने के लिए करता हूं, उसी तरीके से उस समय चित्रकार अपनी इस चित्रकला को बनाने के लिए ब्रश या कलम का इस्तेमाल करते थे। तो उसी आधार पे पटना कलम और चित्रकला का मतलब पेंटिंग्स यानी चित्र वो बनाते थे। तो यही इसके जो हेडिंग है उसी में इसका अर्थ छिपा है। तो हमें पटना कलम चित्रकला की जो बेसिक समझ है वो हो गई है। अब हम इसकी भूमिका पर चर्चा करते हैं कि पटना कलम चित्रकला की भूमिका हम परीक्षा में कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले हमें ये बता देना है कि मुगल साम्राज्य के पतन के बाद उस समय की परिस्थितियों में कलाकारों को संरक्षण मिलना बंद हो गया। तब ये कलाकार वहाँ से पलायन होकर बिहार के पाटलिपुत्र स्थित क्षेत्रों में आकर बस गए और यही कलाकार एक नई शैली को विकसित किए जिसे पटना कलम चित्रकला कहा जाता है। इस संदर्भ में एक और बात ध्यान देने की आवश्यकता है कि पटना कलम चित्रकला एक ऐसी विश्व की ऐसी अद्वितीय कला है जिसमें स्थानीय जीवन के विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश या उसको चित्र में ढाला गया है, चित्रों के माध्यम से अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति की गई है। तो पटना चित्रकला की प्रमुख विशेषता यही है कि यह विश्व का ऐसा अद्वितीय चित्रकला है जिसमें स्थानीय संस्कृति या स्थानीय जनजीवन के दैनिक जीवन के चित्रों को समाहित किया गया है इस चित्रकला में। तो भूमिका में इतना लिख देना है। इसके अलावा एक और लिख देना है कि पटना कलम चित्रकला में पटना कलम चित्रकला में मुगलकालीन शैली, मुगलकालीन शैली, तत्कालीन ब्रिटिशकालीन शैली, इन दोनों का प्रभाव दिखता है और इसके साथ साथ जो स्थानीय विशिष्टताएं हैं वो भी इसमें दिखती हैं। तो हमें इन तीनों की भी चर्चा भूमिका के अंतर्गत करनी है। भूमिका अगर हम लिखें, प्रश्न की भूमिका में एक तो वो डाल देंगे ज़रूर से कि इसमें जो दैनिक जनजीवन है उसके सामान्य चित्र जो बनते थे वो चित्रों पे उकेरा गया है, दैनिक जनजीवन के चित्र, दैनिक जनजीवन के चित्र। और दूसरा जो मेन लाइन है कि इसमें मुगलकालीन शैली, मुगलकालीन शैली, मुगलकालीन शैली, मुगलकालीन शैली, ब्रिटिश शैली, ब्रिटिश शैली और स्थानीय विशिष्टता, स्थानीय विशिष्टता। स्थानीय विशिष्टता का मतलब हर क्षेत्र की अपनी कुछ सामान्य विशेषताएं होती हैं। जैसे कि उस समय के स्थानीय विशेषता में यहाँ पे जो दैनिक जीवन यानी कि कोई बढ़ई वो लकड़ी काट रहा है तो उसको चित्रों के माध्यम से दिखाया गया है। तो इस प्रकार भूमिका में हम लाइन डाल देंगे कि पटना कलम चित्रकला में मुगल कालीन शैली, ब्रिटिश तत्कालीन ब्रिटिश कालीन संस्कृति, इन दोनों का प्रभाव दिखता है और साथ-साथ स्थानीय विशिष्टताएं भी दिखती हैं। इन सभी के सम्मिश्रण से एक अनो एक अनोखी अनूठी शैली पटना कलम चित्रकला विकसित हुई। इतना भूमिका लिख देना है।
भूमिका लिखने के बाद BPSC पूछेगी, BPSC का जो प्रश्न होता है वो यही होता है कि पटना कलम चित्रकला की विशेषताओं का उल्लेख करें, विशेषताओं का वर्णन करें। तो इसी संदर्भ में हमें अब विशेषताओं पे चर्चा कर देनी होगी। इतना भूमिका लिखने के बाद विशेषताओं में हम कुछ इसको पॉइंट में बांट देते हैं ताकि आसानी से समझ में आए और विशिष्टता ही इसका विश्लेषण में आ जाएगा। विश्लेषण पक्ष में, विश्लेषण पक्ष में विशेषताएं लिख देनी है। तो हम पटना कलम की कुछ विशेषताओं को देखते हैं कि किस तरीके से कौन सी विशेषताएं हमें लिखनी हैं। तो अब हम पटना कलम चित्रकला की प्रमुख विशेषताओं को देखते हैं। इसमें पहला विशेषता है कि पटना कलम चित्रकला अधिकतर मिनिएचर्स की श्रेणी में आते थे। मिनिएचर्स मतलब लघु चित्रों की श्रेणी में, लघु चित्रों की श्रेणी में आते थे। ये अधिकतर लघु चित्रों की श्रेणी में आते थे। यही इसकी मेन विशेषता है कि पटना कलम चित्रकला जो होता था वो मिनिएचर श्रेणी का होता था, लघु चित्र होता था। और इन चित्रों को कागज पे बनाया जाता था, हाथी दांत पे बनाया जाता था या फिर अबरख पर बनाया जाता था। इसके अलावे चमड़े पर भी बनाया जाता था या कुछ अन्य धातुओं पर भी बनाया जाता था। और मुख्यतः तीन का उल्लेख जरूर कर देना है, किन किन चित्रों, किन किन चीज़ों पे, कागज पे, कागज पे, हाथी दांत पे, हाथी दांत पर और अबरख पर, अबरख पर बनाया जाता था। इन तीनों का जिक्र जरूर कर देना है। और कागज भी तब ये जैसे हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो कागज नहीं था, तब बांस के कागज का प्रयोग होता था। और इन चित्रों को बनाने के लिए कागज हाथी था और इसके लिए ब्रश की कूची इस्तेमाल में लाई जाती थी जो कलाकार स्वयं तैयार करते थे। इन सब चीज़ों का भी कलाकार स्वयं तैयार करते थे, कोई मशीन तब नहीं थी। तब <clears throat> कागज, हाथी दांत और अबरख पे चित्र बनाए जाते थे। तो इसकी पहली विशेषता यही है कि पटना कलम चित्रकला की जो विशेषता पहली कि अधिकतर चित्र लघु चित्रों की श्रेणी में आते हैं जिन्हें कागज, हाथी दांत और अबरख पर बनाया जाता था। और इसके, इसको बनाने के लिए वे कलाकार ब्रश का इस्तेमाल करते थे। जैसे ब्रश का इस्तेमाल का जिक्र इसलिए भी करना है कि कहीं ऐसा ना हो कि चित्र बनाने में हम पहले किसी का इस्तेमाल कर लें फिर बाद में उसका चित्रांकन कर दें, तो वो डायरेक्ट ब्रश उठाते थे और चित्र बनाना शुरू कर देते थे। तो पहली विशेषता यही होगी। इसकी जो दूसरी विशेषता है, इसकी जो दूसरी विशेषता है कि पटना कलम चित-, पटना कलम चित्रकला की का जो, जो चित्र है उसमें जन सामान्य का जो दैनिक जीवन है और उसके व्यवसाय आधारित चित्रों की प्रमुखता होती है। यानी दैनिक जीवन, दैनिक जीवन और, और व्यवसाय आधारित, व्यवसाय आधारित, दैनिक जीवन और व्यवसाय आधारित चित्रों की प्रमुखता होती थी, या दैनिक जीवन और व्यवसाय आधारित चित्रों को वे अपनी कला में अभिव्यक्त करते थे। दूसरी विशेषता में हमें लिख देना है और इसमें कुछ एग्जाम्पल दे देना है कि दैनिक जीवन और व्यवसाय आधारित जो कुछ उदाहरण हैं उसमें जैसे कि लकड़ी काटता हुआ व्यक्ति, कई किताबों में बढ़ई लिख दिया है, पर बढ़ई यानी जाति सूचक शब्द का इस्तेमाल न करके हम व्यक्ति कर देंगे, यानी लकड़ी काटता हुआ व्यक्ति, लकड़ी काटता व्यक्ति। मछली बेचती महिला, मछली का भी एग्जाम्पल डाल देंगे, मछली बेचती महिला। इसके अलावा टोकरी बनाती महिला या फिर खेत जोतता हुआ किसान, खेत जोतता हुआ किसान, टोकरी बनाती महिला, टोकरी बनाती महिला। इन इन चारों उदाहरण को हम उसमें डाल देंगे कि जैसे लकड़ी काटता व्यक्ति, मछली बन, मछली बेचती महिला, खेत जोतता किसान और टोकरी बनाती महिला। तो इसमें दूसरा जो विशेषता है उसमें दैनिक जीवन और व्यवसाय आधारित का भी हम जिक्र कर देंगे। तीसरी विशेषता है पटना कलम चित्रकला की कि इसमें पृष्ठभूमि और लैंडस्केप का प्रयोग कम हुआ है। पृष्ठभूमि और लैंडस्केप का प्रयोग कम हुआ है। अगर हम मनुष्यों के चित्र देखें तो उसमें ऊंची बड़ी नाक, ऊंची बड़ी नाक यानी जो चित्र में नाक बनाया गया है वो बड़ी, बड़े आकार का नाक बनाया गया है। इसके अलावा जो भौं आईब्रो है वो मोटा कर दिया गया है, चेहरा पतला कर दिया गया है। तो इन सब का जिक्र कर देना है कि इनके द्वारा बनाए गए चित्रों में पृष्ठभूमि एवं लैंडस्केप का प्रयोग कम किया गया है। मनुष्य के चित्रों में ऊंची नाक, मोटी भवें, मोटी भवें, पतले चेहरे, गहरी आंखें और पुरुषों की घनी मूछें दिखाई गई हैं। तो इस तरीके से हम ये चर्चा कर देंगे। इसके अलावा जो चौथी विशेषता है, चौथी विशेषता में ये बता देंगे कि पटना कलम चित्रकला के कलाकारों को कई सारी बारीकियों और उसके सजीव जीवंत अलंकरण की उत्कृष्टता हासिल थी। जीवंत अलंकरण की उत्कृष्टता यानी बारीकियों और उसके सजीव अलंकरण की उत्कृष्टता हासिल थी। तो चौथी विशेषता में हम यही बताएंगे और उसमें ये बता देंगे कि इन चित्रकारों को आ, ये चित्रकार पक्षियों का चित्र ऐसा बनाते थे या चिड़ियों का चित्र ऐसा बनाते थे, उनको देखने से ऐसा प्रतीत होता था कि उन कलाकारों को पक्षियों के शारीरिक विशेषता की गहन जानकारी थी। तो ये दे देंगे और इसी में एक लाइन और लिख देंगे कि इसके अलावा ये चित्रकार कुछ पशुओं की भी आकृति बनाते थे, चित्र बनाते थे, जिसमें हाथी एवं घोड़ा प्रमुख थे। तो इस तरीके से हम चार विशेषताएं लिखेंगे। जो तीसरा था पृष्ठभूमि और लैंडस्केप, पृष्ठभूमि और लैंडस्केप वाला जिक्र कर देंगे, पृष्ठभूमि और लैंडस्केप।
उसके बाद जो चौथा था वो पक्षी वाला, पक्षी या बारीकियों का सजीव अलंकरण, बारीकियों का सजीव अलंकरण। तो ये चार विशेषताएं हमें पटना कलम चित्रकला में डाल देना है। इतना डालने के बाद इसकी जो विशेषताएं हैं वो सब बिंदु में क्रमानुसार आ गई हैं, तो एक तरीके से उत्तर में ये आ, अच्छा हाई स्कोर के लिए हो जाएगा। अब हम पटना कलम चित्रकला के कुछ चित्रकारों का भी नाम देखते हैं कि कौन-कौन चित्रकार थे जिनका, जिनकी चर्चा अपने आंसर में लिखना है। जैसे सेवक राम का चर्चा कर देना है, हुलास लाल का चर्चा करना है। तो हम समझते हैं कि वे कौन-कौन से कलाकार थे जिनको पटना कलम चित्रकला में अपने आंसर में लिखना है। हम अब देखते हैं। चित्रकला के प्रमुख चित्रकारों में सबसे पहला नाम सेवक राम का देना है, सेवक राम का। दूसरा हुलास राम का, हुलास लाल का, हुलास लाल का। तो इन दोनों का नाम अगर हम काल के रूप में देखें तो पटना कलम के जो ये चित्रकार थे सेवक राम, इनका 1770 से 1830 ईस्वी माना जाता है। 1770 से 1830 ईस्वी सेवक राम का काल माना जाता है। और हुलास लाल का देखें तो 1795 से 1880, 1795 से 1880, कहीं कहीं 1785 से 1885 भी दिया है, लेकिन 1795 से 1880 हुलास लाल का काल माना जाता है। इसके अलावे दो और चित्रकार थे, जयराम दास और फकीर चंद लाल। तीसरा जयराम दास, जयराम दास, फकीर चंद लाल, फकीर चंद लाल। और एक अंतिम महत्वपूर्ण ईश्वरी प्रसाद थे, ईश्वरी प्रसाद। ये जो पांचों हैं ये पटना कलम चित्रकला के मुख्य मुख्य कलाकार जिनकी चर्चा हमें करनी है परीक्षा में, उसके नाम हैं। इन पांचों का नाम आपको याद करना पड़ेगा ताकि हम परीक्षा में इसके और भी जो पहलू है उस पर हम प्रकाश डाल सकें। तो इस, इस इन सभी का नाम लिखने से आंसर की गुणवत्ता बढ़ जाएगी और एग्जामिनर बाध्य होगा कि वो नंबर औरों के मुकाबले ज़्यादा दे। तो सेवक राम, हुलास लाल, जयराम दास, फकीर चंद लाल और ईश्वरी प्रसाद, इनकी चर्चा हमें कर देनी है ताकि लगे कि आ, हमारा हम उन चित्रकारों को भी अपने आंसर में डाल रहे हैं जो इसका प्रतिनिधित्व करते थे। सेवक राम के बारे में अगर देखें तो इन, आ, सेवक राम वैसे चित्रकार थे जो आ, सीधा ब्रश से ही चित्र बनाते थे और उसको मुगल मुगल शैली में अगर कहें तो उसका नाम स्याह कलम माना जाता था। स्याह कलम, ब्रश का इस्तेमाल करते थे, सीधा ब्रश का, और स्याह कलम, स्याह कलम मुगल शैली में कहा जाता था। यानी सेवक राम जो चित्र था वो डायरेक्ट ब्रश से लेके चित्र बनाना शुरू कर देते थे और इसी को मुगल शैली में स्याह कलम कहा गया है। दूसरा हुलास लाल थे, तो हुलास लाल को पशु पक्षियों के बारे में गहरी जानकारी थी और उसी आधार पर ये चित्र बनाते थे। साथ साथ जो जो दैनिक जीवन और त्योहार था उनका भी उसका भी ये चित्र बनाते थे। तो इस तरीके से इन कलाकारों का नाम हमें याद रखना है और अपने आंसर में लिखना है। इन कलाकारों में ईश्वरी प्रसाद के बारे में थोड़ा विस्तार दे देंगे नीचे से पैराग्राफ छोड़ के कि पटना कलम चित्रकला के अंतिम प्रतिनिधि के रूप में ईश्वरी प्रसाद हैं। ईश्वरी प्रसाद को अंतिम प्रतिनिधि माना जाता है और ईश्वरी ईश्वरी प्रसाद ही इस इनके समय में जो पटना कलम चित्रकला थी वो बिहार से बंगाल की तरफ रुख कर गई थी, क्योंकि ईश्वरी प्रसाद कलकत्ता आर्ट कॉलेज में प्रोफेसर बन गए थे। तो उस समय जो ये कला पाटलिपुत्र पटना में थी तो बिहार से ये बंगाल की तरफ मुड़ गया। तो ये हमें जिक्र कर देना है कि ईश्वरी प्रसाद इस कला के अंतिम प्रतिनिधि माने जाते हैं, ये लिख देना है। इसके बाद हमें आ, कुछ जो पटना कला के प्रमुख चित्र हैं उसको भी नाम लिखना है। तो उसमें सबसे पहले हम महादेव लाल का नाम जिक्र करेंगे। महादेव लाल, महादेव लाल। दूसरा महादेव लाल के बारे में अगर हमको कहना होगा तो हमें रागिनी गंधारी का चर्चा करना है। रागिनी गंधारी, महादेव लाल कृत रागिनी गंधारी। दूसरा माधवलाल कृत। तो हमें रागिनी गांधारी की चर्चा कर देनी है। और माधवलाल ने क्या किया था कि एक विरहणी नायिका का वीणा के साथ चित्र बनाया था, तो वो भी ज़्यादा प्रचलन में है। विरहणी नायिका, विरहणी नायिका, विरहणी नायिका का वीणा लिए चित्र। इसके अलावा शिवदयाल लाल भी आ, फेमस हैं। शिवदयाल लाल, शिवदयाल लाल, शिवदयाल, शिवदयाल लाल ने एक मुस, मुस्लिम निकाह का चित्र बनाया था, शिवदयाल लाल। इसके अलावा गोपाल लाल को भी अगर ज़्यादा याद करना हो तो गोपाल लाल का भी नाम दे सकते हैं, उन्होंने होली चित्र बनाया था। और ईश्वरी प्रसाद का भारत माता चित्र प्रसिद्ध रहा है। तो अगर हम और भी थोड़ा विस्तार देना चाहें तो गोपाल लाल का भी जोड़ दीजिए, अगर समय हो तो गोपाल लाल। और पांचवा ईश्वरी प्रसाद, ईश्वरी प्रसाद की चर्चा कर देनी है। सबसे जो इम्पोर्टेंट था कि महादेव लाल कृत रागिनी गांधारी, इसका जिक्र जरूर कीजिए। महादेव माधोलाल द्वारा विरहणी नायिका का वीणा लिए चित्र का भी जिक्र जरूर कीजिए। तीसरा में शिवदयाल लाल कृत मुस्लिम निकाह का चित्र। उसके बाद अगर समय हो तो गोपाल लाल द्वारा होली कृत, होली यानी फेस्टिवल जो होता है, होली चित्र, होली चित्र। और ईश्वरी प्रसाद का भारत माता चित्र, भारत माता चित्र। ये इतना आ, हमें इन चित्रकारों का जो चित्र है उसके बारे में चर्चा करना है। अब हम इसके बाद थोड़ा कुछ अपडेट कर देंगे। तो ये अपडेट डाल देना है कि 2010 में 2010 में बिहार सरकार ने पटना चित्रकला की अपनी जो अमूल्य सांस्कृतिक धरोहर है उसका प्रसार करने के लिए उसने कैलेंडर जारी किया था। कैलेंडर जारी किया था 2010 में, कैलेंडर जारी किया था। इसके अलावे सरकार समय-समय पर अनेक प्रदर्शनी में अनेक प्रदर्शनी में पटना कलम चित्रकला को प्रदर्शित करती रही है। तो ये थोड़ा अपडेट कर देना है, समय-समय पर अनेक प्रदर्शनियों में, प्रदर्शनी में, प्रदर्शनी में सरकार समय-समय पर पटना कलम चित्रकला को दिखाती रही है, लोगों को बताती रही है, जिससे इस चित्रकला का विकास होता रहे। इसके बाद लिख देना है कि पटना कलम चित्रकला की अधिकांश चित्रें कहाँ कहाँ पे है, तो पटना म्यूजियम में है, पटना आर्ट कॉलेज में है और खुदाबख्श लाइब्रेरी में है। तीन जगह इसका जिक्र कर देना है कि Patna museum, Patna museum, Patna art college, Patna art college और खुदा बख्श लाइब्रेरी, खुदा बख्श लाइब्रेरी। इन तीनों जगहों का जिक्र करना है कि यहाँ पे ये चित्रकला सुरक्षित और संरक्षित है। तो इस तरीके से हमें अपने आंसर को इतना विस्तार देना है। अब हम इन सब के बाद एक उचित निष्कर्ष डाल देते हैं, इफेक्टिव निष्कर्ष डालते हैं जो बिल्कुल सकारात्मक हो। निष्कर्ष हमारा अंतिम बिंदु है निष्कर्ष। निष्कर्ष में ये लिख देंगे कि उपरोक्त विवेचन से स्पष्ट है कि Patna कलम चित्रकला में जन सामान्य के जनजीवन का सजीव चित्रण किया गया है। भारतीय चित्रकला के विकास में Patna चित्रकला का योगदान बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रभावशाली रहा है। और साथ साथ ये बता देना है कि भारतीय चित्रकला के संरक्षण में भी एक अमूल्य विरासत के रूप में Patna चित्रकला स्थापित है। तो ये इस तरीके से हमें निष्कर्ष का एंड कर देना है, निष्कर्ष लिख देना है। अगर ये भी लिखना चाहें कि Patna कलम चित्रकला ही एक ऐसी चित्रकला रही है जिसने कलाकारों को स्वतंत्र विकास के लिए उन्मुख किया था, क्योंकि मुगल सत्ता से संरक्षण प्राप्त होने के बाद कलाकार स्वतंत्र हो गए थे, अब उनको राजकीय संरक्षण मिलना बंद हो गया था, तो वे कलाकार अब स्वतंत्र रूप से चित्र बनाए और स्वतंत्र रूप से जीविकोपार्जन करने लगे। तब राजा की तरफ से मिलने वाले जो धन थे उ, उ, उस पर निर्भरता टूट गई, तो कलाकार स्वतंत्र हो गए और इस कला का स्वतंत्र विकास हुआ। तो इससे क्या हुआ कि कलाकारों में देश प्रेम और राष्ट्रभक्ति की भावना ज़्यादा जागृत हो गई थी। तो ये भी निष्कर्ष में अगर समय हो तो डाल सकते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ देना है। हमें निष्कर्ष बस यही बता देना है कि इस प्रकार या उपरोक्त विवेचन से स्पष्ट है कि Patna चित्रकला Patna चित्रकला Patna कलम चित्रकला में जन सामान्य के जनजीवन का सजीव और जीवंत वर्णन किया गया है। और यह भारतीय चित्रकला, बिहार का चित्रकला नहीं, भारतीय चित्रकला के विकास में अपनी एक विशिष्ट स्थान रखता है या अमूल्य धरोहर है। तो इस तरीके से हमें इसका निष्कर्ष लिख देना है। तो हम एक बार फिर से इसके मेन मेन पॉइंट देख लेते हैं क्या है। हमने भूमिका को देखा, अच्छे से विस्तृत तरीके से समझा भूमिका, उसके बाद इस प्रश्न का विश्लेषण, विश्लेषण और अंतिम में निष्कर्ष को देखा। भूमिका में हमने देखा कि Patna कलम चित्रकला का विकास कैसे हुआ, किन परिस्थितियों में हुआ। उसमें भी एक और भूमिका में डाल देना है कि इस पे मुगल कालीन शैली, ब्रिटिश का, तत्कालीन ब्रिटिश कला शैली और स्थानीय विशिष्टता, इन तीनों का सम्मिश्रण है। तो भूमिका में ये कर देना है। विश्लेषण पक्ष में हमने देखा कि Patna चित कलम चित्रकला की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं। तो हम लोगों ने सबसे पहले इसकी विशेषताएं देखी हैं।
विशेषताएं, चार विशेषताओं को हमने देखा था। विशेषता के बाद हमने प्रमुख इस, इस कला के प्रमुख प्रमुख चित्रकारों के बारे में देखा, वो उस व्यक्ति के नाम के बारे में, चित्रकार। उसके बाद प्रमुख चित्र यानी कुछ उदाहरण हम लोगों ने हमने दिया था। चित्र, प्रमुख चित्र, प्रमुख चित्र, प्रमुख चित्र यानी जो उदाहरण था कि महादेवलाल कृत रागिनी गंधारी, माधोलाल कृत विरहणी नायिका का जो वीणा लिए चित्र, शिवदयाल लाल कृत मुस्लिम निकाह का चित्र। तो इन चित्र इस इसमें हम लोगों ने इसके उदाहरण देखे थे। उसके बाद ये बता देना है कि पटना कलम चित्रकला की जो चित्र हैं वो पटना म्यूजियम में सुरक्षित हैं, पटना आर्ट कॉलेज में सुरक्षित हैं और खुदा बख्श लाइब्रेरी में सुरक्षित हैं। उसके बाद विश्लेषण पक्ष में ही था कि हम कुछ अपडेट डाल देंगे या कुछ समसामयिकी जोड़ देंगे कि वर्ष 2010 में बिहार सरकार ने पटना कलम चित्रकला को बढ़ावा या संरक्षण संरक्षित या विकास करने के लिए एक कैलेंडर जारी किया था। तो कैलेंडर का भी डाल देंगे। इसके अलावा ये भी डाल देंगे कि समय समय पर सरकार इन चित्रकला को या पटना कलम चित्रकला को प्रदर्शित करने के लिए प्रदर्शनी का आयोजन करती है। उसके बाद अंतिम में निष्कर्ष डाल देंगे कि इस उपरोक्त विश्लेषण से स्पष्ट है कि पटना कलम चित्रकला में दैनिक जनजीवन का सजीव चित्रण किया गया है और ये चित्रकला भारतीय चित्रकला में अपना एक अद्भुत अद्वितीय स्थान रखती है। तो इस तरीके से पटना कलम चित्रकला का टॉपिक हमारा समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को इस ये वीडियो बहुत पसंद आएगा। आप सभी लोग सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।